दीदी आज आज आप में क्या दिखाएंगी बच्चों आज मैं तुम लोग को जरूर कुछ बताऊंगी लेकिन उससे पहले तुम लोग मुझे एक बात बताओ पूछे दीदी अच्छा आदित एक बात बताओ जो मैं कह रही हूँ, क्या वो तुम्हें सुनाई पड़ रहा है? हाँ दी तो कैसे सुन रही हूँ? काल बिल्कुल ठीक, पूर्शे देख पा रही हो, तो कैसे देख रही हो? आप बिल्कुल ठीक और फालगुनी मुझे पेन तुम्हारे पास है वो जरा मुझे देना बिल्कुल ठीक ये जो पेन तुमने मुझे दिया ये कैसे दिया हाथ बिल्कुल ठीक तुमने मुझे अपने हाथ से दिया और मैंने अपने हाथ से लिया और तुशार यह बताओ कि तुम जब खाना खाते हो तो कैसे खाते हो दाज मूँ बिल्कुल ठीक कान से सुनते हो आँख से देखते हो मूँ से खाना खाते हो तो यह सब क्या है हमारे शरीर के भाग बिल्कुल ठीक आज मैं तुम लोग को हमारे शरीर के भाग और उनके अंग्रेजी में क्या नाम होते हैं ये बताऊंगी ठीक है अब मैं तुम लोग को एक चित्र दिखाऊंगी ये देखो ये है एक लड़के का चित्र और ये है क्या हमारा शरीर बिल्कुल ठीक ये हमारा शरीर है यानि कि हमारी बॉड़ी इसको अंग्रेजी में क्या कहते है बॉड़ी बिल्कुल ठीक ये देखो ये हमारा सिर है क्या है सिर बिल्कुल ठीक ये हमारा सिर और उसको अंग्रेजी में कहते हैं हेड क्या कहते हैं हेड अब जरा इसकी स्पेलिंग बताओ ह-e-a-d बिल्कुल ठीक यह हमारा हेड अब देखो यहां से यहां तक यह क्या है बाल बिल्कुल सही यह हमारे बाल है यानि अंग्रेजी में हो गया हैर यह हमारा है। अब देखो हमारे सिर में यह हमारा चहरा है। और इसको अंगलेजी में बोलते हैं फेस। क्या बोलते हैं फेस। लुकुल षीक हमारे चेवरे में होती है आख नाख मुण और कान ठीक है यह देखो यह हमारी आख क्या है और इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं जान। रिर्कुल ठीक अंग्रेजी में हमारी आख और क्यो रियर करका आए 0 Spelling बोलो E-Y-E पिल्कुल ठीक आख यानि की आए और ये जो आख के ओपर ये जो लाइन है ये देखो ये ये क्या है बहौए पिल्कुल ठीक ये हमारी भौए है और इसको अंग्रेजी में बोलते हैं आईब्रो क्या बोलते हैं अब दोरा Spelling मेरे साथ बोलो ठीक है ये हमारी दूसरी तस्वीर है क्या है ये नाख और इसको अंग्रेजी में बोलते हैं नोज क्या बोलते हैं नोज अब बताव हमारे नाख का क्या काम होता है सूंग नाख बिल्कुल सही जब सोई में जब ममी अच्छा चा खाना बनाती है तो तुम महकाती है तो किसे सुनते हो नाग बिल्कुल ठीक नाग यानि की नूज अब हमारे नाग के बाद क्या आता है माउथ मूध बिल्कुल ठीक मूध यानि की माउथ अब स्पेलिंग बता इसकी M-O-U-T-H मूध यानि की माउथ और हमारे मूध का क्या काम है खाना बोलना बिल्कुल ठीक मूध से हम खाना खाते है और हमारे मूध में क्या है ये क्या है दाथ बिल्कुल ठीक ये हमारे दाथ है यानि की अंग्रेजी में कहते हैं टीथ क्या कहते हैं टीथ यह हमारे teeth है तो खाना जब मुँ में डालते हैं तो चबाते कैसे हो? teeth बिल्कुल ठीक हम अपने दाथ खाना चबाने में इस्तिमाल करते हैं है ना? और अब देखो यह हमारे चहरे में यह दो कान है क्या है? कान यह हमारा कान है यानि अंग्रेजी में इसको कहते हैं year क्या कहते है? year e-a-r किसे बोलो? e-a-r यह हमारा year है और हमारा कान किस काम में आता है? सूने ना बिल्कुल ठीक यह बताओ बच्चों क्या है? च्छाती बिल्कुल ठीक यह हमारी च्छाती है यह बिल्कुल ठीक यह हमारी नाबी है यानि की अंग्रेजी में हुआ नेवल क्या हुआ अब स्पेलिंग बोलो न-a-v-e-l नाभी यानि की नेवल और थोड़ा नीचे जाओ तो ये क्या है पेट ये हमारा पेट है यानि की अबडोमन क्या हुआ अबडोमन अब स्पेलिंग बोलो A, B, D, O, M, E, N जो सारा खाना तुम लोग खाते हो वो कहा जाता है? अब्डॉम बिल्कुल ठीक, पेट में यानि की अब्डॉमन ठीक है? अब देखो ये अब बताओ ये क्या है? आथ बिल्कुल ठीक ये हमारी बा है ठीक है? यानि की अंग्रेजी में हुआ आम क्या हुआ? आम A, R, M आम और ये बताओ ये क्या है? क्वान बिल्कुल ठीक, ये हमारी कुनी है यानि अंग्रेजी में हुआ एल्भो क्या हुआ? अल्व E, L, D, O, W अब बताओ ये क्या है? ये हमारे यह arm है यानि की bang और यह elbow ठीक है अब बताओ यह क्या है यह बताओ यह क्या है सब लोग पना हाथ दिखा बिल्कुल ठीक यह हमारा हाथ है और अंग्रेजी में इसको क्या कहते है हाथ बिल्कुल ठीक हाथ यानि की hand hand क्या हुआ है अब यह बताओ कि हमारे हाथों का क्या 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 काम होता है बिल्कुल ठीक हाथों से हम लोग खेलते हैं लिखते हैं और खाते हैं है अब देखते हैं यह यह क्या है पैर यह हमारे पैर है यह देखो और इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं? Legs पेर को अंग्रेजी में Legs कहते हैं अब spelling बोलो मेरे साथ L E G F यह हमारे Legs है ठीक है? और यह क्या है? Foot यह हमारे पेर है, यानि कि feet इससे हम लोग चलते हैं तो spelling क्या हुए इसकी बताओ F E E T बच्चो आज मैंने तुम लोगों को जो बताया है क्या तुम्हारी वह समझ में आ गया हाँ दी अब मैं तुम लोगों से कुछ पूछती हूँ ठीक है अच्छा बताओ ये क्या है बिल्कुल ठीक हाथ यानि की हैंड अंग्रेजी में हैंड हुआ और ये क्या हुआ आख यान अंग्रेजी में क्या क्याते हैं डोगों